और आयोध्या गैंगरिप मामले पे बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर लकनव में गर्बपात के बाद में पीडिता आप वापस आयोध्या आ गई है आयोध्या जिला महिला अस्पताल में पीडिता का इलाज चल रहा है तो एक प्राइवेट वाट में नाबालेक पीडिता को भरती कराया गया है अब तक की अपडेट के अनुसार पीडिता का डियने टेस्ट के लिए सेंपल लिया जा चुका था जबकि आरोपी सपानिता मोहि होगी का डियने टेस्ट होगा और जारस्वानकारी के साथ में केवी शुकला फोल लाइन पर जूड़ गया है केवी बताईए आज का दिन कितना खास रहने वाला है कूरे मामले को लेकर क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं लगतार पुलिस प्रिशा संजाज परताल भी कर है दूसरे तरफ बैक टो बैक एक्शन और कारवाई भी की जा रही है कि बता दे कि पीड़ता को देटर इलाज के लिए के जिमों के क्यूं मरी में बर्ती करा गया था वहां पर उसका सुरचित गरपात करा गया और वहीं पर देने टेस्ट के लिए सेंपल भी जा गया था उसके बाद उसे जो है आयोग्जाज के जीला में पूना बर्ती ग़ुए गया ज्योंकि गरपात के बाद उसे का भी कमजोरी हुई थी कमजोरी को देखते हुए जिलाना तलको बर्ती करा गया फर पर मादी इसमर्फ करिए जहां पर में भी कुर साकर्मी को सोच्छाए लि जमीने हैं उनको खाली करवाया जा रहा यहां तक की पब्लीक एड़े सिस्टम से कल एनाउंस करा गया कि जो भी सरकारी जमीने हैं वो तुरंट खाली कर जेकर नहीं खाली करते हैं तो फिर प्रतासन कारवाई करेगा तो ऐसे में जो वहां पर अथानिये लोग हैं कुछ न जानतारी देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका हातरस में रफ्तार का कहर सामने आया है ट्राक ने बाइक में टकर मार दिये हादिसे में बाइक सवार एक लड़की की मौत हो गई है और दूसरा लड़का गंभी रूप से घायल हो गया घायल को अलिगर्ट रेफर किया गया है हादिसा सिकंद्रा व्राउ रोड पार पुलिस लाइन के पास हुआ